बिसमिल्ला रह्मान रह्मान रह्म एक्सरसाइस 4.3 Q31 Q31 में है Find the area of triangular region whose vertices are हमें vertices तीन दियो है ठीक है triangle के A vertex है जिसके coordinates है 5,3 और B vertex है जिसके coordinates है –2,2 और C vertex जो है उसके coordinates है 4,2 यह तीन vertices हमें दियो है ठीक है और हमें कहा हुआ है कि इन से एक triangle बनती है हमने उस triangle का area find करना है जिसके यह एक triangle बन रही है जिसके तीन vertices है उन तीन vertices के मैं नाम रखते हैं A vertex, B vertex और C vertex तो इस triangle का हमने area find करना है तो area of triangle क्या होते है जो के हम पहले भी classes में बढ़ते हैं ठीक है half into base into height यह किसी इसका formula है area of triangle triangle area of triangle triangle का area find करने के लिए यह हमारे बस formula होता है तो एक तो method यह हम पहले क्या करें के sides मालूम कर लें ठीक है A, C side, A, B side, B, C side फिर हम देखेंगे के height क्या है इसमेंसे जब हम अपने question की तरफ आते हैं question में हमें कहा था के इन तिनों points को चेक करना है के यह को linear हैं यह नहीं हैं तो जैसा के हमने अभी बात की के area find करके हम check कर सकते हैं तो area of triangle इन से find करते है area of triangle तो area of triangle किसके बराबर था जो question number 31 में हमने calculate किया के तीनों x coordinates तीनों y coordinates ठीक है पहले तीनों x coordinates आ जाएंगे एक column में पहले column में ठीक है 2, minus 1 और 4 इसी तरह से तीनों y coordinates तीनों points के y coordinates आ जाएंगे 3 1 और minus 5 अब उसके साथ 3rd column किस चीज़ का बनता है 1 1 1 का सही है 1 1 1 और इसका determinant ले लिया जाए और साथ में 1 by 2 से multiply कर दिया जाए तो area of triangle बन जाता है तो इसको हम solve करते हैं 1 by 2 इसी तरह और बाकी हमने determinant find करना है तो first row से हम solve करते हैं 2 into क्या आजएगा 1 into 1 minus into minus 5 मतलब कि 1 plus 5 बन जाएगा ठीक है 2 into 1 plus 5 आके क्या आएगा minus 3 into 3 से अगर हम करें तो यह column delete यह रोड delete बाकी का बचा ad into minus bc बनता है minus 1 minus 4 जिस तरह first year में हमने determinants find किये थे matrices के उसी method से हम solve कर रहे है plus one third column ठीक है अब यह third column delete हो जाएगा और first row delete हो जाएगी बाकी हमने बस के बचा यह 4 elements बचें और इनको ad minus bc मतलब के यह हापस में multiply करेंगे ठीक है minus 1 को minus 5 से multiply किया तो 5 बना minus 4 को 1 से multiply करेंगे ठीक है 5 minus 4 तो यह इसका determinant हो गया अब इसको solve करेंगे तो 1 by 2 into 2 into 6 minus 3 into minus 4 minus 5 minus 5 minus 5 बन गया plus 1 into 5 minus 4 is 1 सही अब इसको मजीद simplify करते है 1 by 2 into 2 6 to the 12 plus 15 plus 1 तो इसको अगर add कर दिये जाए तो हमारे बस बनता है 28 28 1 by 2 into 28 और यह result बनेगा 14 14 मतलब के 14 square units इसका area है इस triangle का तो मतलब के 0 area नहीं आया 0 area नहीं आया उसका क्या मतलब है कि कोई ने कोई एरिया बन रहे ठीक है 14 square units एरिया आ चुक है उसका क्या मतलब है कि कोई ने कोई ट्राइंगल बन रही है ठीक है ट्राइंगल बनने का मतलब क्या होता है कि तीनों points को लिनियर नहीं है मतलब कि एक line पे लाए नहीं कर रहे तो हम कह सकते हैं कि as the area area of triangle ABC ABC triangle है ठीक है is not equal to 0 क्योंकि 0 नहीं आया 14 है ठीक है तो हम कह सकते है does the points a, b, and c are non-collinear अगर तो यह area 0 आ जाता है तो हम कह सकते थे कि यह तीनों points क्या है को लिनियर है ठीक है तो इस lecture में हमने क्या क्या पढ़ा सबसे पहले हमने area of triangle find किया हमें तीन vertices दी होई थे तीन points दी होई थे हमें कह गया था कि इस इन तीनों points से जो area बनता है triangle का जो triangle इन तीनों points से बनती है उसका area find करें तो हमने पहले देखा कि area पहले हम जो पढ़ते आए है area का formula area of triangle वह होता था half into base into height तो उसके लिए हमें पहले sides निकालने पढ़ती base निकालने पढ़ती height निकालने पढ़ती ठीक है तो वह एक लंबा method हो जाता है तो उससे असान method हमने यहां पर देखा कि हम matrices यूज़ कर सकते है determinants यूज़ कर सकते है ठीक है तो जो हमने formula देखा area of triangle is equal to half into determinant of x coordinates का पहला column बनता है y coordinates का दूसरा column बनता है वो third column one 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 का बनता है ठीक है तो इनका determinant को इस determinant को solve किया जाए और one by two से multiply किया जाए तो हमारे बास area of triangle बन जाता है सभी है जिस तरह के हमने question number 31 में solve किया और उसके बाद question number 32 में हमने क्या किया कि हमारे बस 3 points given थे ठीक है हमने find करना था कि ये 3 points collinear हैं या नहीं है तो हमने पहले बात की के collinear क्या होता है collinear जो सब points जो एक ही line के ओपर लाए कर रहे हूं उसको कहा जाता है collinear points ठीक है तो अगर ट्राइंगल की बात की जाए तो ट्राइंगल का बनती है कोई ना कोई एक point line से हट के होती है ठीक है तो मतलब कि एक ही line पर लाए नहीं कर सकता triangle बनाने के लिए तो तीनों points अगर उन तीनों points से area of triangle find किया जाए तो उसका area 0 आए तब उसका मतलब होता है कि वो क्या है collinear points अगर 0 आता है तो collinear points है अगर area 0 नहीं आता तो वो collinear points नहीं है तो यहीं चीज़े हमने आपर इस lecture में देखी यहाँ पर exercise 4.3 end होती है